Hello दोस्तों, यूनिक ऑनलाइन में आप लोगों का स्वागत है। चलिए आज हम बताएंगे o level के प्रैक्टिकल के बारे में। आप लोग जानते हैं कि o level का प्रैक्टिकल भी इंक्लूड कर दिया गया है। आज हम बताएंगे उसी के बारे में क्या क्या आता है, कैसे क्या होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हम लोग करते हैं क्या है, पहले देखते हैं कि क्वेश्चन क्या क्या पूछता है। ठीक है, क्वेश्चन को हम करते हैं। ये देखिए आपका क्वेश्चन रहा, अभी नाइलेट द्वारा ये प्रैक्टिकल में अगली बार पूछा गया था। ठीक है, चलिए देखिए इसमें पहला बोल रहा क्या, create a document in LibreOffice Writer, format the document with various font, minimum 10 maximum 12 and margin 1.5 minimum. ठीक है, हमको क्या करना है, एक डॉक्यूमेंट क्रिएट करना है किसमें, लिब्रे ऑफिस राइटर में। ठीक, और उसका फॉन्ट साइज मिनिमम क्या रहे, 10 रहे या सबसे ज़्यादा क्या रहे, मैक्सिमम 12। ठीक, और मार्जिन जो होती है वो कितना रहे, 1.5। ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन है। उसमें और 5 उसमें और ऑप्शन दिए हैं, इस ऑप्शन के ही द्वारा हमको करना है। ठीक है, पहला ऑप्शन दिया ए बुलेट और नंबर लिस्ट। हमको जो हम उसमें डॉक्यूमेंट या फॉर्मेट बनाएंगे उसमें हमको क्या लगाना है, एक बुलेट या नंबर लगाना है। ठीक है, और दूसरा क्वेश्चन दिया a table containing name, address, basic pay. ठीक है, कॉलम में हमको क्या क्या करना है, एक टेबल बनाना है, उस कॉलम में हमको किसी का नाम लिखना है, एड्रेस लिखना है और बेसिक पे लिखना है। ठीक, अगला दिया है a picture of computer using media art gallery. हमको मीडिया आर्ट गैलरी से क्या मंगाना है, एक पिक्चर मंगाना है। ठीक है, और an example of font work. ठीक, और क्या करना है, फॉन्ट वर्क से क्या मंगाना है, फॉन्ट वर्क से ही हम एक कंप्यूटर का आर्ट मंगा सकते हैं। ठीक है, और दिया header with student name and date. ठीक, क्या दिया हीडर में हम क्या करना है, हमको हीडर में नेम लिखना है स्टूडेंट का और डेट लिखना है और पेज नंबर भी लिख सकते हैं। ठीक, अगला दिया है क्रिएट रिज्यूम। क्रिएट रिज्यूम, हमको एक क्या करना है, एक क्रिएट करना है क्या, रिज्यूम को। चलिए देखते हैं किस प्रकार से हमको बनाना है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए जो हमारा बनेगा लिब्रे ऑफिस में, ठीक है, लिब्रे ऑफिस में जो बनेगा इसी प्रकार से हमको क्या करना है, क्रिएट करना। अभी जो क्वेश्चन हम अभी अगला क्वेश्चन बनाए हैं, देखिए क्वेश्चन दिखाते हैं आप लोगों को कैसे क्या करना है। इसमें दिया है पहला क्वेश्चन क्या है, ठीक है, पहले क्वेश्चन में दिया है कि बुलेट नंबरिंग लिस्ट, क्या दिया है, बुलेट नंबरिंग लिस्ट दिया है। ठीक है, बुलेट एंड नंबरिंग लिस्ट। तो इधर देखते हैं बुलेट एंड नंबरिंग लिस्ट कहाँ है। देखिए बुलेट एंड नंबरिंग दिया है, इधर देखिए बुलेट, ठीक है ना, बुलेट दिया है। उसके बाद दूसरा table containing name address, table को क्या करना है इसमें मंगाना। देखिए ये टेबल होता है, इसमें हम अलग अलग से नेम लिखे हैं। ठीक, उसके बाद computer picture gallery font work से क्या करेंगे, ये हमारा फॉन्ट वर्क से एक हम मंगाए हैं क्या, कंप्यूटर। ठीक है, और आगे देखते हैं इसमें क्या कह रहा है। आगे कहा है कि आप क्या करिए, हीडर में स्टूडेंट का नेम लिखना है और डेट लिखना है। ठीक है, तो हीडर में देखिए हम स्टूडेंट का नेम लिख देंगे। इसी प्रकार बनाना एकदम झक्कास तरीके से हम आप लोगों को बनाने को बता रहे हैं। आगे देखिए कैसे बनता है। सबसे पहले हम क्या ओपन करेंगे, लिब्रे ऑफिस राइटर। ठीक है, ओपन करने का तरीका तो सबको मालूम ही होगा। चलिए ओपन करते हैं लिब्रे ऑफिस राइटर। ये रहा हमारा लिब्रे ऑफिस राइटर। ठीक है, देखिए बच्चों ये हमारा क्या है, लिब्रे ऑफिस राइटर है ना। ठीक, अब इसमें क्या कहा है, पहले अभी ऊपर हमारा क्या होता है, ये हमारा हीडर होता है। इसी हीडर में सबसे आखिरी वाला क्वेश्चन जो है पांचवा, इसमें क्या कह रहा है, ये हीडर विथ स्टूडेंट नेम। ठीक है, हीडर में ही हम लोग क्या करते हैं, स्टूडेंट का नेम लिखते हैं। चलिए अभी बात की बात है, अभी बाद में जब उसका नंबर आएगा तब बताएंगे। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए बुलेट एंड नंबरिंग लिस्ट क्या दे रहा है, बुलेट एंड नंबरिंग लिस्ट कहने को यहाँ पे बोला। सबसे पहले हम ये चीज देखेंगे, मिनिमम कितना हो 12 हो, मैक्सिमम कितना हो 14। क्या बोला है, मिनिमम 10 और मैक्सिमम 12। फॉन्ट साइज हमारी क्या रहे, मिनिमम 10 और मैक्सिमम 12 रहनी चाहिए, उससे ज्यादा नहीं होनी चाहिए। ठीक है, चलिए सबसे पहले हमको क्या लगाना है, ठीक है, एक एक पॉइंट एकदम धीरे धीरे सीखेंगे, आराम आराम से। ठीक है, सबसे पहले हम लगाएंगे क्या, बुलेट। क्या लगाना हमको सबसे पहले, बुलेट एंड नंबरिंग। ठीक है, तो हम सबसे पहले इसको मैक्सिमाइज करते हैं और कहीं देखिए यहाँ पे बुलेट होगा। ठीक है, फॉर्मेटिंग टूल बार में हमारा बुलेट आता है, इसका शॉर्टकट की होता है Ctrl+F12। Ctrl+F12 से क्या कर लेंगे हम, ले लेंगे क्या, बुलेट। ठीक है, बुलेट ले लिए। ठीक, अब इसमें कुछ हम टाइप करते हैं। ठीक है, मान लीजिए हम कर देते हैं BCA। ठीक है, BCA inter करेंगे, दूसरा हमारा क्या आ जाएगा, बुलेट आ जाएगा। दूसरे पे हम क्या करते हैं, ADCA लिखते हैं।
ठीक, तीसरा क्या लिखते हैं हम, MCA लिखते हैं। ठीक है, इसी प्रकार जितना भी हम बुलेट लगाना चाहेंगे उतना क्या करेंगे, हमारा बुलेट लगता हुआ चला जाएगा। अब देखिए हमको क्या करना है, बुलेट को हटाना है। ठीक है, बुलेट को हटाना तो एक बार और इंटर करेंगे तो क्या होगा, हमारा बुलेट हट जाएंगे, हट गए। ठीक है, और देखिए अगर अलग अलग प्रकार के हमको बुलेट लगाना हो तो देखिए यहाँ अलग अलग प्रकार के क्या दिए हैं, बुलेट्स दिए हैं। देखिए ये दूसरे तरीके का आ गया। ठीक है, इस पे कुछ लिख दीजिए। और भी अच्छे अच्छे डिजाइनिंग इसमें दिए हैं। मोर चले जाइए, मोर में और अच्छे अच्छे डिजाइन दिए। देखिए बुलेट्स आ जाइए, देखिए इधर। ठीक, नंबरिंग आ जाइए, नंबर लेना नंबर ले लीजिए, आउटलाइन ले लीजिए, इमेज टाइप का लेना तो आप इमेज टाइप का ले सकते हैं। ठीक है, देखिए इमेज टाइप का आ जाएगा। जैसा अच्छा, जितना अच्छा आप लगाएंगे उतना अच्छा आपको प्रैक्टिकल में नंबर मिलेगा। ठीक है, देखिए आगे देखिए, ठीक आगे देखिए, इसके बाद क्या क्वेश्चन में कह रहा है, हम तो बुलेट लगा दिए। ठीक है, इसके बाद कह रहा है एक हम क्या बनाना हमको है, टेबल बनाना है, जिसमें कितने कॉलम हो बताइए, जिसमें हमारा कितना कॉलम कह रहा करने के लिए, एक हमारा सबसे पहले नेम पहला, दूसरा एड्रेस, बेसिक पे, कितना नेम एड्रेस और बेसिक पे कितना हो गया, 3 कॉलम बनाना। कितना कॉलम बनाना है, 3 कॉलम बनाना है। एक और होगा, देखिए 3 कॉलम बनाना है ना, basic name address basic pay department. ठीक है, 4 कॉलम है भाई लोग, नेम है, एड्रेस है और बेसिक पे और क्या है, डिपार्टमेंट है। ठीक है, देखिए आगे आगे इसको क्या कैसे करना है इसको देखते हैं हम लोग। तो ओपन करते हैं हमारा जो लिब्रे ऑफिस जिस पे अभी हम कार्य कर रहे थे, ये रहा। ठीक है, यही हमारा क्या, इसी पे हमने कार्य कर रहा था ना। चलिए हम मंगाते हैं टेबल। तो टेबल कहाँ पे होता है, स्टैंडर्ड टूल बार में जाएंगे। स्टैंडर्ड टूल बार में अभी फॉर्मेटिंग टूल बार से हम क्या ला रहे थे, बुलेट एंड नंबरिंग। क्या ला रहे थे, बुलेट एंड नंबरिंग। अब हमको क्या करना है, स्टैंडर्ड टूल बार से क्या लाना है, टेबल को इंसर्ट कराना है। ठीक है, तो हम क्लिक करेंगे यहाँ और कितना लेना है, 4, 4 और कितना लेना है, कितने लाइन में हमको लिखना है, 4 ले लीजिए, 5 ले लीजिए, जितना आपकी इच्छा उतना ले लीजिए। देखिए आ गया, यहाँ पे ये हम हटा देते हैं, बुलेट हटा देते हैं, बड़ा मैक्सिमाइज करते हैं और क्या करेंगे, बुलेट हटा देंगे। ठीक, आ जाएगा। तो सबसे पहला हमारा क्या कह रहा है लिखने के लिए, नेम। क्या कह रहा है, नेम। तो पहला अक्षर कैपिटल होता है, ध्यान रहे सबको, NAME name. थोड़ा सा इसको बीच में करते हैं, अच्छा लगेगा। थोड़ा इसका कलर भी अच्छा अच्छा लगा देते हैं। चलिए इसको क्या करते हैं, बोल्ड कर देते हैं थोड़ा सा। और क्या करते हैं भाई लोग, देखें एकदम अच्छे तरीके से बताएंगे आप लोगों को, हमेशा याद रहे। ठीक, नेम कर दिए। अब दूसरा क्या कहा है, दूसरा देखते हैं।
दूसरा एड्रेस क्या बोला है, एड्रेस करने के लिए इसको छोटा कर देते हैं थोड़ा सा, ठीक है, इधर साइज से पकड़ के और इसको छोटा कर देंगे, ठीक, इसको इधर ला के रख देते हैं, ठीक है। दूसरा बोला है एड्रेस, चलिए ADDRESS address सही है, ठीक। चलिए थोड़ा बीच में इसको करते हैं और इसका भी क्या करते हैं, बोल्ड करते हैं। क्या करते हैं, बोल्ड करते हैं। इसमें भी, इसको भी हम लोग क्या करेंगे, बोल्ड करने का सभी लोग जानते हैं ना कि, ठीक, बोल्ड किए और Ctrl+B से क्या होता है, बोल्ड होता है, ठीक है, सभी लोगों को मालूम होगा बोल्ड का, ठीक। और क्या करना है इसमें, इसका भी कलर थोड़ा सा अच्छा लगाते हैं, ठीक, दूसरा कोई रेड कलर करते हैं, ठीक है। एड्रेस भी हो गया। अब बोला है बेसिक पे, ठीक है, क्या लग निकालना आप, बेसिक पे कि उसका बेसिक पे कितना है, ठीक है, BASIC basic और क्या PAY, ठीक भाई। और देखिए इनको भी बीच में करते हैं और क्या करते हैं इनको, हम इनको भी कर देते हैं बोल्ड, ठीक, इनका कलर भी ब्लैक रहने देते हैं। अब डिपार्टमेंट करते हैं लिखना हमको। अब क्या बचा, एक और बचा कॉलम, एक और टेबल का कॉलम बचा है ना, इसमें क्या लिखेंगे, डिपार्टमेंट DEPARTMENT क्या हो गया, डिपार्टमेंट। इनको भी बीच में करना है तो हम क्या करेंगे, अपने माउस के, ठीक है, माउस की होती है उसको ले जाएंगे एकदम कॉर्नर में, ठीक, और बीच वाली स्पेस बटन होती है उससे क्या करेंगे, बीच में कर देंगे, देखने में थोड़ा क्या लगे, अच्छा लगेगा, ठीक। और देखिए सेलेक्ट करने का शॉर्टकट की एकदम अच्छा सा बता रहे हैं आप लोगों को, शिफ्ट दबाएंगे, ठीक, और कौन सी की दबाएंगे, एरो की को, कौन सी एरो की को, राइट वाली क्लिक करेंगे। देखिए एक एक करके सेलेक्ट हो रहा है ना, ठीक। अब हमको क्या करना है, बोल्ड करना, बोल्ड करते हैं, इसका कलर चेंज कर देते हैं, देखिए, ठीक, और हाईलाइट भी कर देते हैं इसको, कर दिए। इतना आप लोगों को समझ में आया कि नहीं, ठीक है, नहीं आएगा तो दोबारा एक बार वीडियो देखिएगा, ठीक है, आना चाहिए आप लोगों को समझ में बस, ठीक। अब चलिए नाम लिखना है, चलिए नाम लिखते हैं, किसी का भी नाम लिख दीजिएगा, मनीष, ठीक। अब लिख दीजिए मनोज, ठीक, अमन, इतना लिख दिए। अगर और भी आप सेल लेना चाहेंगे, टेबल लेना चाहेंगे, बढ़ाना चाहेंगे तो क्या कर सकते हैं हम, ले लीजिएगा, ठीक। अब एड्रेस क्या बोला है, एड्रेस, तो एड्रेस डाल दीजिए, जहां आपका एड्रेस होगा उस एड्रेस को डाल दीजिएगा, जिनका जिनका डालिएगा नाम रहेगा, जहां उनका एड्रेस रहेगा वहां वहां लिख देंगे। अब यहाँ पे लिख देंगे ठीक, देखिए राजापुर, और लिख दे रहे हैं सिविल लाइन, सिविल लाइन या लाई यानी लाइन, ठीक है, इतना चीज लिख देंगे। अब देखिए बेसिक पे इनका कितना, बेसिक पे इनका कितना सैलरी है उसको लिखते हैं, मान लीजिए 15, ठीक। नीचे दूसरे सेल में आएंगे, जो भी हो उसको लिखेंगे, उसके नीचे आएंगे जितना होगा उसको लिखेंगे। अब डिपार्टमेंट, ठीक है, ये डिपार्टमेंट के कौन से डिपार्टमेंट में है उसको लिखना है यहाँ पे, ठीक है बच्चों लोग। देखिए कौन से डिपार्टमेंट है उसको देखेंगे। चलिए लिखते हैं, पहला इनका क्या है, क्या है, फिजिक्स, क्या रहेगा, फिजिक्स, ठीक, फिजिक्स हो गया, ठीक। दूसरा क्या लिखेंगे, मैथ या MATH math, ठीक है। और तीसरा क्या लिखेंगे, कंप्यूटर, ठीक। इतना चीज आप लोग बना लेंगे दो, ठीक है, इतना चीज हम आप लोगों को बता दिए, ठीक है। इसमें से कितना क्वेश्चन हम बताए हैं, खोलिए क्वेश्चन देखते हैं। आपको ये भी बनाना बता दिए, बुलेट नंबरिंग बता दिए, ये टेबल काउंटिंग नेम एड्रेस ये भी बता दिए। अब अगला क्वेश्चन आता है, एक picture of computer using media art gallery, ठीक। उसमें एन एग्जाम्पल दिया है कि एग्जाम्पल के तौर पे हमको कहाँ से लेना है, फॉन्ट वर्क से लेना है। कहाँ से लेना है, फॉन्ट वर्क से लेना है, ठीक है। चलिए अब हम फॉन्ट वर्क से लेते हैं तो क्या करेंगे, इंसर्ट कराएंगे। तो इंसर्ट में किस में जाएंगे, ठीक है, बताइएगा इंसर्ट में किस में जाएंगे, ठीक। देखिए कहाँ कहाँ जाते हैं, फॉन्ट वर्क कैसे आता है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इंसर्ट में जाएंगे। इंसर्ट में जाने के बाद मीडिया, ठीक, इंसर्ट पे जाने के बाद किस में जाएंगे, मीडिया में। मीडिया में जाने के बाद गैलरी। जब गैलरी को ओपन करेंगे तो यही हमारा क्या आ जाता है, फॉन्ट वर्क। हमको लेना क्या है, इसमें क्वेश्चन क्या पूछा है, देखिए ओपन करिए कि क्या लीजिए, एक कंप्यूटर यूजिंग मीडिया लीजिए आर्ट गैलरी से, क्या, आर्ट गैलरी से, ठीक है। तो क्या करिए, एक कंप्यूटर मंगा लीजिए, कंप्यूटर पे क्लिक करिए और क्या आ जाएगा, एक कंप्यूटर आ जाएगा ना। इसको अब ला के यहीं पे स्क्रॉल कर दीजिए, ठीक। देखिए हमारा एक कंप्यूटर आ गया कि नहीं आ गया, ठीक। अब जहां भी इसको फिक्स करना होगा वहां पे इस पे डबल बार कहां पे क्लिक करेंगे, माउस का लेफ्ट वाला डबल बार क्लिक करेंगे और जहां ले जाना होगा वहां इसको ले जाके रख सकते हैं, ठीक है। हमें आशा होगी आप लोगों को इतना जितना चीज बताए हैं आप लोगों को सबकी जानकारी हो गई होगी, ठीक है। और लास्ट क्वेश्चन बचता क्या है, देखिए लास्ट क्वेश्चन कहता है header with student name and date. एक स्टूडेंट का क्या करना है, हीडर नेम, ठीक, उसके साथ साथ क्या करिए आप लोग, स्टूडेंट का नाम और डेट लिखिए। कहाँ पे, हीडर में हमको क्या लिखना है, स्टूडेंट का नाम और डेट। कहाँ पे लिखना है, हीडर में लिखना है, ठीक है। चलिए इसको भी लिखते हैं हीडर में, ठीक।
देखिए सबसे पहले अब इसमें कैसे लिखा जाता है इसको देखते हैं कि हीडर में, ठीक, आप लोग जानते होंगे कि हीडर में अगर पढ़े होंगे तो ये भी जानते होंगे कि हीडर और फोल्डर में हम कुछ लिख नहीं पाते हैं, ठीक है। तो इसमें लिखना तो यहाँ प्लस के निशान पे क्लिक करेंगे, ठीक। अगर हमको कुछ भी लिखना रहेगा तो क्या करेंगे, हम इस पे क्लिक करेंगे और प्लस के निशान पे जब क्लिक करेंगे तो क्या हो जाएगा, वो लिखने वाला ब्लिंक करने लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अब नाम लिख दीजिए, जो भी नाम उनका रहेगा, मान लीजिए मोहन कुमार है तो मोहन कुमार डालिएगा, ठीक। अब आगे क्या पूछा था, डेट लिखने के लिए सबसे राइट साइड कॉर्नर में आ जाइए और डेट लिख दीजिए, आज की जो भी डेट होगी 16/1/2023, ठीक। देखिए अब उधर चला गया तो इसको थोड़ा सा क्या करिए, बैक स्पेस से कर लीजिए, ठीक है। आपका ये तैयार हो गया, एक प्रैक्टिकल आपका तैयार है। 100% क्या हम 101% देते हैं कि आशा भी करते हैं कि आप लोगों को ये पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। कुछ करना नहीं है, एकदम इजी तरीका है, ठीक है। क्या क्या करना है देखें आगे। इसमें पहले बुलेट लगाए हैं, उसके बाद क्या किए हैं हम, टेबल, ठीक है, टेबल मंगाए हैं, नंबर, एड्रेस, बेसिक पे डिपार्टमेंट लिखे हैं। उसके आगे क्या किए हैं हम, फॉर, ठीक है, फॉन्ट वर्क से हम क्या मंगाए हैं, एक क्या मंगाए बोलिए सभी लोग, कमेंट करिए, ठीक है। क्या मंगाए हम, एक कंप्यूटर मंगाए हैं। उसके बाद आगे क्या पूछा है, ठीक, आगे पूछा है कि आप क्या करिए कि जो है हीडर में उनका नाम लिखिए, ठीक है, उनका नाम लिखिए और क्या आज का डेट लिखिए, ठीक। हमें आशा है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। क्रिएट ए रिज्यूम, क्या बचा था, रिज्यूम को क्रिएट करना कि हम अपने रिज्यूम को कैसे बनाएंगे, ठीक। अगर आप लोगों से प्रैक्टिकल में पूछ दिया गया o level के, ठीक, कि आप रिज्यूम को कैसे क्रिएट करेंगे, उसी प्रकार से अगर आपको कहीं बनाना पड़ गया या अपना रिज्यूम खुद बनाना पड़ गया तो आप एकदम आइए हम सिखाते हैं एकदम अच्छी तरीके से और अच्छे नॉलेज के साथ, ठीक, सबको आ जाएगा रिज्यूम बनाना। चलिए देखते हैं सबसे पहले क्या करते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं क्या, एक MS word का पेज, ठीक, क्या माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, ठीक, हम ओपन करते हैं क्या, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, ठीक है, माइक्रो MS word लिखे, MS word, ठीक, ये रहा हमारा MS word, ठीक। MS word को ओपन करेंगे, ठीक है, तो MS word को ओपन करेंगे जब तो हमारा क्या होगा, MS word हमारा ओपन हो जाएगा, ठीक। चलिए इधर देखते हैं नीचे, ठीक है, MS word हम ओपन कर लेंगे। और MS word open करने के बाद सबसे पहले क्या करते हैं, देखते हैं किस फॉर्मेट में आप चाहते हैं बनाना। पहले वो अपना फॉर्मेट आप एक बार तैयार कर लीजिएगा, कहीं नोट कर लीजिएगा कि कैसे हमको क्या करना है, रिज्यूम बनाना है। ठीक है, चलिए दिखाते हैं आप लोगों को कि कैसे रिज्यूम बनाया जाता है। ठीक, तो ओपन करते हैं और देखिए ये हमारा एक रिज्यूम बना हुआ है पहले से। ठीक है, इसी प्रकार से हमको क्या करना है, रिज्यूम को क्रिएट करना। क्या करना है, क्रिएट। ठीक है, रिज्यूम को बनाना है एकदम इसी तरीके से। ठीक, यही आजकल रिज्यूम हमारा चल रहा है सबसे अच्छा। सब लोग तो बनाने को मोबाइल में भी बना ले रहे हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम आप लोगों को सिखाएंगे किसमें, लैपटॉप या पीसी में आपको कैसे अपना रिज्यूम बना सकते हैं। ठीक, या आपके प्रैक्टिकल में पूछा जा सकता है कि आपका रिज्यूम आप क्रिएट करिए। ठीक है, अपना रिज्यूम आप क्रिएट करिए। ठीक, चलिए देखिए सबसे पहले हमको क्या करना है। यहाँ देखिए सबसे पहले दिया है क्या लिखने के लिए, रिज्यूम। सबसे पहले वहाँ हम क्या टाइप करेंगे, सबसे पहले वहाँ हम टाइप करेंगे रिज्यूम। ठीक, यहाँ पे आप लाके इसको पेस्ट करिए। अगर आपको मालूम है तो आप क्या करिए, पेस्ट करिए। क्या, पेस्ट, Ctrl+V। ठीक, Ctrl+V। अब इनको ये हमारा आ गया इसमें, इसको हम बीच में ले चलते हैं थोड़ा सा, क्योंकि बीच में अच्छा लगेगा। ठीक, बीच में ले आए, इनको सेलेक्ट कर दिए, थोड़े इनकी साइज को बढ़ा दिए, साइज को बड़ी कर दिए, देखिए बड़ी कर दिए, बोल्ड है ही, थोड़ा इसका जो है फॉन्ट स्टाइल चेंज कर देते हैं, कुछ और फॉन्ट कर देते हैं, ये अच्छा लग रहा है। ठीक है, अपनी अपनी पसंद से अपना अपना रिज्यूम सभी लोग क्रिएट करिएगा, भूलिएगा मत। ठीक, देखिए इसके बाद अब क्या करना है हमको, अब इसमें देखते हैं कि क्या बोल रहा है। पहले थोड़ा सा साइज इसकी भी बढ़ा लेते हैं। ठीक, ये रहा हमारा रिज्यूम, थोड़ा सा छोटा कर। ठीक है, सभी लोगों को दिख रहा है ना। इंटर करते हैं, इंटर करेंगे तो नीचे आ जाएगा। सबसे पहले हम नाम लिखेंगे, जो उनका नाम रहेगा, क्या, रोहन मान लीजिए रहा। पहले आप अपना स्टाइल नेम चेंज करते हैं, फॉन्ट की स्टाइल चेंज करते हैं। ठीक, अब नाम उनका लिखते हैं रोहन। ठीक, अब जो उनकी कास्ट होगी कास्ट को लिखते हैं। ठीक, उसके बाद इंटर करते हैं। अब हमको क्या करना है कि उनका मोबाइल नंबर लिखना है। जो भी मोबाइल नंबर होगा, मोबाइल नंबर 10 अंक का होता है, मोबाइल नंबर लिखिएगा। इंटर दोबारा करिएगा। अब क्या करना है, अब हमको ईमेल आईडी लिखना है। ईमेल आईडी जो भी होगी ईमेल आईडी लिखिएगा। उसके बाद @ लगाइएगा। क्या लगाइएगा, @। ठीक है, @ और क्या gmail.com, ठीक, @gmail.com, gmail.com। ठीक, थोड़ा इनकी साइज बड़ी दिख रही है, थोड़ा छोटा करते हैं, इनको सेलेक्ट करते हैं। ठीक है, सेलेक्ट करने के बाद फॉन्ट साइज पे जाएंगे, जो साइज हमको चाहिए वो साइज को हम क्लिक कर देंगे। ठीक, उसके बाद इंटर करेंगे। आप नीचे क्या हमको करना है, अपने कैरियर ऑब्जेक्टिव, मतलब अपने कैरियर के बारे में यहाँ पे टाइप करना है। तो सबसे पहले हेडिंग क्या है हमारा, कैरियर, सी, पहला अक्षर बड़ा रहना चाहिए, CALER career, OBJECTIV, objective, career objective. ठीक, इनको हम सेलेक्ट करते हैं, इनकी भी फॉन्ट स्टाइल थोड़ा चेंज करते हैं, दूसरे एक ही जैसा हो गया, दूसरा कर लेते हैं। ठीक, और इनका कलर भी कुछ अलग कर लेते हैं, कलर भी चेंज कर लेते हैं यहाँ से, अच्छा लगे कुछ भी बनाइएगा आप लोग, बस अच्छा लगना चाहिए। ठीक है, उसके बाद देखिए <clears throat> ठीक बन गया। इसके नीचे क्या करिए आप लोग, अंडरलाइन लगा लीजिए। ठीक, अंडरलाइन लगा लीजिए। ठीक है, अब देखिए उसके बाद क्या कहा है, अब जो आपका कैरियर जो भी आपका रहेगा उसको क्या करिएगा, इंटर करेंगे हम। इंटर करने के बाद कलर ब्लैक कर लें, ऑटोमेटिक कर लेते हैं। इनको भी चेंज करना पड़ेगा, सब जो लगाएंगे उसको एक बार हमको क्या करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। ठीक, अब जो भी हमारा कैरियर रहेगा उसको अपने कैरियर को लिखेंगे। हम यहाँ से सेलेक्ट करके लिए चलते हैं, लिखने में टाइम लग जाएगा। ठीक, कॉपी कर लेते हैं इसे, या आप लोग भी कॉपी करिएगा। Ctrl+V कर देते हैं, Ctrl+V। ठीक, हमारा जो भी कैरियर रहेगा क्या हो जाएगा, हम अपना कैरियर के बारे में, हमारा कैरियर कैसा है उसको क्या करेंगे, हम लिखेंगे। ठीक है, लिख लिए। ठीक, आगे बढ़ते हैं। ठीक, चलिए उसके बाद देखिए क्या कह रहा है। उसके बाद क्वालिफिकेशन, उसके बाद अपना हमको क्या इसमें देना है, क्वालिफिकेशन देना है। क्या देना है, क्वालिफिकेशन। ठीक, <clears throat> qualification देना है। चलिए क्वालिफिकेशन देते हैं, अब हम अपना इंटर करते हैं। ठीक है, क्वालिफिकेशन लिखिए, केशन, सही है, क्वालिफिकेशन। ठीक है, रंग होगा तो बना लीजिएगा, वरना हम तो सही ही कर देंगे। ठीक, इनका भी स्टाइल चेंज कर दीजिए, जैसे पहले था वैसा ही कर देते हैं, थोड़ा सा और अच्छा। रुकिए रुकिए, इनको सेलेक्ट करिए। सेलेक्ट करने के बाद क्या करना है हमको, इनका स्टाइल दूसरे तरीके करिए और थोड़ा इनकी साइज को क्या करिए, बड़ी कर दीजिए।
ठीक, और इनका कलर भी चेंज कर दीजिए, जो आपको अच्छा कलर लगेगा वही कलर क्या करिएगा लगा लीजिएगा, और अंडरलाइन भी कर लेते हैं। ठीक, इतना चीज़ कर लेंगे, थोड़ा इनका इंडेंट उठा के इधर करते हैं। ठीक है, <clears throat> हो जाएगा। चलिए अब आते हैं दोबारा इंटर दबाते हैं और नीचे चलते हैं दूसरी दुनिया में, दोबारा दूसरा चीज़ लिखेंगे हम लोग। ठीक, सब कुछ चेंज कर देंगे, जो जो लगाए रहेंगे, जितना फॉन्ट स्टाइल बोल्ड अंडरलाइन जो भी लगाए रहेंगे इसमें क्या करेंगे हटा देंगे। अब हमको क्या करना है, क्वालिफिकेशन लाने के लिए सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, <clears throat> table लगाना पड़ेगा। अभी अगले क्लास में हम आप लोगों को बताए थे कि टेबल से ही हम क्या कर सकते हैं, ठीक है, लाइनिंग द्वारा लिख सकते हैं। इंसर्ट कराइए, इंसर्ट पे क्लिक करिए और टेबल। ठीक है, तो कितना हमको कॉलम चाहिए, 1 2 3 4। कितना कॉलम चाहिए हमको, 4 कॉलम चाहिए। एक में क्या रहे, एग्जामिनेशन रहे, बोर्ड रहे, ईयर रहे और परसेंटेज रहे। ठीक है, <clears throat> चलिए 4 कॉलम लीजिए, 2 3 4, 4 कॉलम हो गए। अब मतलब उनका ये देखना है, पहले में तो मान लीजिए हो जाएगा एग्जामिनेशन, बोर्ड, ईयर, परसेंटेज हो जाएगा। दूसरे में क्या क्या क्वालिफिकेशन है, 10th qualification है, 12th है, BA BSc graduation है, जो भी है। ठीक है, तो 4 ही लेते हैं, जिसका जितना रहेगा अपना वो अपना सेल को ले लेगा यहाँ से। ठीक, इंटर कर देंगे, हो जाएगा। यहाँ देखिए आ गया। <clears throat> ठीक है, 4 कॉलम आया है ना। ठीक, अब पहले में क्या लिखना है, एग्जामिनेशन, EXAMINATION, ठीक है, थोड़ा साइज छोटी करते हैं, बहुत बड़ी है। ठीक, साइज होम पे जाएंगे और क्या करेंगे, छोटी कर देंगे। ठीक, बोल्ड तो है ही। आगे बढ़ते हैं, दूसरे में क्या लिखना है, बोर्ड, कौन से बोर्ड से वो हैं। ठीक है, उनका अपना अपना आप लोग बोर्ड लिखिए, BOARD। इनकी भी साइज छोटी करनी पड़ेगी। सबको सेलेक्ट एक बार करके सबकी साइज कम कर देते हैं। ठीक है, सबको एक बार सेलेक्ट करते हैं और क्या करते हैं, सबकी साइज ही एक ही बार में क्लियर कर लेते हैं कि हमारी साइज कितना रहनी चाहिए। ठीक, कर लेंगे। अब इतना ही बड़ी हर एक की सेल की रहेगी। ठीक, अब लिखते हैं ईयर। ठीक, और इसमें लिखते हैं परसेंटेज, क्या लिखते हैं, परसेंटेज। ठीक है, PERCENTAGE, percentage, क्या लिखते हैं, परसेंटेज। ठीक है, अब थोड़ा सा इनको भी क्या कर दें हम, बीच में कर दें। इनको भी क्या करेंगे हम, बीच में कर दें।
ठीक है, थोड़ा थोड़ा सा क्या करना हमको बीच में करना है। देखिए इनको भी थोड़ा बीच में कर दिया, अच्छा लगे जो भी लगे ऐसा बनाइए कि जो भी एग्जामिनर आए, देखने वाला आए, उसको अच्छा लगे, अच्छा एक ही बार में आपको नंबर दे दे। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, लिखते हैं एग्जामिनेशन कौन से क्वालिफिकेशन किए हैं, 10th में, 10th, ठीक है, 10th लिखते हैं। और क्या लिखते हैं, 12th, ठीक, और BA .A, ठीक है, BA 10th में, ठीक है, TH लिखते हैं। और इसको छोटा करना है तो इसको सेलेक्ट करेंगे और क्या कर देंगे, बोलिएगा सुपर स्क्रिप्ट हो गया। उसी प्रकार इसमें भी लिखते हैं TH, इसको भी क्या कर देंगे हम, सुपर स्क्रिप्ट कर देंगे। क्या करेंगे, सुपर स्क्रिप्ट कर देंगे, क्लिक कर देंगे, हो जाएगा। ठीक, आगे है कौन सा बोर्ड उनका है, तो यूपी बोर्ड, ठीक, या सीबीएसई बोर्ड रहेगा तो सीबीएसई बोर्ड डालिएगा। इसमें भी क्या रहेगा, यूपी बोर्ड, ठीक, और नीचे क्या रहेगा, नीचे जो भी आपका रहे तो क्या है, doctor RAMLAU Faizabad, IZABAD Faizabad. ठीक, थोड़ा सा साइज बढ़ा देते हैं, ठीक है, छोटा करते हैं इसको कम, इनको भी थोड़ा छोटा कर देते हैं, ठीक, इनको भी छोटा कर देते हैं, थोड़ा सा सटा हुआ रहेगा तो अच्छा लगेगा। ठीक, अब करते हैं कि किस कौन से ईयर में, मतलब कौन से सन में पास किए हैं, 2016, ठीक, 2018, ठीक है, और बीए किस में किए थे, 2021, ठीक, कितना कितना परसेंटेज आया था, मान लीजिए इनमें कितना आया 77%, ठीक, 77% आया, ठीक, 77%, ठीक, और 12th में ये कितना पाए थे, 51.2%, ठीक, बीए में, ठीक है, बीए अभी क्या है, बीए भी पासिंग है, ठीक है, कुछ भी अपने से डाल दीजिएगा जो आप लोगों का होगा, मान लीजिए 68%, ठीक, इतना हो जाएगा सभी लोगों का। ठीक, अब इसके बाद अगर आप इससे ज़्यादा जो है एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन, मतलब कि आप कंप्यूटर में भी कोई क्वालिफिकेशन किए हैं, ठीक है, तो क्या करिए, यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन, ठीक है, यहाँ पे क्या लिखेंगे, एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन, ठीक, तो क्या होगा इससे कि आप इससे अधिक भी कोई क्वालिफिकेशन किए हैं उसका भी नाम क्या करेंगे हम लिखेंगे। ठीक है, इनको भी थोड़ा सा डिजाइन उजाइन दे दो भाई। ठीक, आप लोग डिजाइन उजाइन अपने तरीके से दीजिएगा, जो आपको कलर पसंद होगा, ठीक, कलर दीजिएगा, जो भी अच्छा लगेगा, थोड़ा सा बड़ा साइज कर लीजिएगा। ठीक, सब कुछ कर लेंगे। अब क्या क्या आप पास हुए हैं उसको लिखेंगे कि क्या क्या आप क्वालिफिकेशन है, मतलब कंप्यूटर में आप या एक्स्ट्रा में क्या लिखना चाहते हैं, सिंगिंग या कंप्यूटर में कोई कोर्स कंप्लीट हो, तो मान लीजिए हमारा कंप्लीट रहेगा क्या, आप लोगों का जो कंप्लीट रहेगा उसको लिखे। थोड़ा फॉन्ट अभी बताया ना कि जो चीज़ लगाएंगे उसको दोबारा चेंज कर देंगे। तो क्या है, CCC पास है। ठीक, CCC क्या किए हैं हम, पास किए हैं। उसके बाद मान लीजिए हम पास किए हैं ADCA। ठीक, उसके बाद क्या किए हैं हम, ADCA भी हम पास कर चुके हैं। ठीक, चलिए इतना चीज़ तो नॉर्मल है, सब लोग पास किए रहते हैं o level वाले, तो अब जाके o level भी पास कर लेंगे। तो यहाँ क्या लिख देंगे, o level लिखेंगे। क्या लिखेंगे, o level. ठीक, क्या लिखेंगे, o level लिख दीजिएगा। यहाँ o level जब पास होइएगा तो o level लिख दीजिएगा। अब पूछ रहा है पर्सनल डिटेल, अब क्या डालना है अपना पर्सनल डिटेल लिखना है। क्या लिखना है, पर्सनल डिटेल। ठीक है, तो जिस तरह हम बताए हैं उसी तरह क्या करेंगे हम, पर्सनल डिटेल लिख लेंगे। क्या लिखेंगे, पर्सनल डिटेल। जो हमारा पर्सनल डिटेल आएगा उस पर्सनल डिटेल को यहाँ हम क्या करेंगे, फिल करेंगे, लिखेंगे। ठीक है, पहले हम साइज वाइज अच्छे से कर लेते हैं। ठीक, कलर इसका कर लेते हैं, कलर कोई भी डाल देते हैं। <clears throat> ठीक, इतना चीज कर लेंगे। पर्सनल डिटेल भी आप लोग कर ही लेंगे। ठीक, अब पर्सनल डिटेल में क्या क्या पूछता वो चीज यहाँ पे हमको क्या करना है, फिल करना है। तो क्या क्या चीज पूछता है, father name, mother name, address, date of birth, ठीक, लैंग्वेज। ठीक है, इसके अधिक भी अगर आप चाहते हैं कुछ लिखना तो क्या करिएगा, यहाँ पे टाइप करिएगा। ठीक है, Ctrl+V। ठीक, देखिए, ठीक है, इतना चीज आप कर ही लेंगे। हमको पूरा आशा है कि अब आप लोग यहाँ क्या कर लेंगे, टाइप कर सकते हैं। ठीक, थोड़ा सा ये सब अच्छे से क्या करिएगा, बना दीजिएगा। यहाँ पे आइए, ठीक, यहाँ, ठीक, यहाँ पे, ठीक है, इसको भी थोड़ा आगे कर दीजिए। ठीक, इनको भी थोड़ा आगे, इनको थोड़ा पीछे कर दीजिए। हाँ, ठीक, और इनको थोड़ा क्या करिए, पीछे करें, इन सबको क्या करिए, अच्छे से क्रिएट कर दीजिए, बना दीजिए अच्छे अच्छे से। ठीक, देखिए कैसा लग रहा है। अब हमको लगता है कि अच्छा लग रहा होगा सबको। ठीक, इतना करने के बाद ठीक, तो सबसे नीचे आ जाएंगे। ठीक, अगर इसके अलावा भी आप लोगों को कुछ करना होगा, ठीक, तो लगा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं कि हम कहाँ से प्लेस कर रहे हैं और अपना डेट ऑफ बर्थ डेट लिखेंगे कि कौन सी डेट है। कॉपी करते हैं और यहाँ पे ला के क्या कर देंगे, पेस्ट कर देंगे। क्या करेंगे भाई लोग, पेस्ट कर देंगे। ठीक, पेस्ट करने के बाद आ जाएंगे कॉर्नर में, उनका नाम लिखेंगे। जो नाम ऊपर लिखा रहेगा हमारा फर्स्ट नेम, वही हम क्या करेंगे, यहाँ पे नेम लिख देंगे। ठीक है, वही तो स्पेस दबाइए, स्पेस दबा के सबसे कॉर्नर में चले जाइए। ठीक, तो ये किसके नाम से बनाए थे एक बार उसको ट्राई कर लेते हैं। ये था रोहन कुमार नाम से हम एक रिज्यूम क्रिएट किए थे। ठीक है, तो यहाँ पे दोबारा एक बार क्या लिखेंगे, रोहन कुमार। ठीक, चलिए बड़ा साइज करते हैं, मैक्सिमाइज, और देखते हैं। देखिए आपका वाह, ये क्या हो गया, बन के आ गया रिज्यूम। ठीक है, अब थोड़ा इसको क्या करना हमको नज़दीक करना है। सबसे पहले नज़दीक करते हैं, बहुत दूरी दूरी पे है। ठीक है, नज़दीक कर लेते हैं। ठीक, नज़दीक करने के लिए सबसे पहले आल सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, हम लाइन स्पेसिंग पे जाएंगे। ठीक, लाइन स्पेसिंग ऑप्शन, ठीक ना, और सब में क्या कर देंगे, 0 0 कर देते हैं और ओके कर दीजिए, नज़दीक हो गया। ठीक, सब देखिए एकदम नज़दीक नज़दीक हो गया, अब अच्छा लग रहा। अब एक चीज़ और इसमें होता है कि आपको इंसर्ट कराना, अगर लगाना हो गया फोटो, तो फोटो कैसे लगाते हैं। ठीक, तो इंसर्ट पे जाएंगे और शेप्स पे जाएंगे और एक रेक्टेंगल या ले लेंगे और इसी में क्या करेंगे, हम फोटो ला के रख देंगे। ठीक है, फिल पे जाएंगे, फिल पे जाने के बाद इमेज पिक्चर, ठीक, इसमें अगर कोई इमेज या पिक्चर होता तो ठीक रहता, लगता है कोई है नहीं। ठीक है, कोई है नहीं। चलिए डाउनलोड कर लेते हैं एक नॉर्मल सा। ठीक, एक नॉर्मल सा कोई इमेज डाउनलोड करते हैं, मान लीजिए मंकी का इमेज।
या किसी फ्लावर का करते हैं, FLOWER। ठीक है, इमेज पे क्लिक करते हैं और एक इमेज क्या करेंगे हम ओपन करेंगे। देखिए, ठीक, अब इसी को डाउनलोड करते हैं, सेव एज इमेज। ठीक, खुल गया। और क्या करना हमको, डेस्कटॉप पे डाउनलोड करना। क्या करना है, डेस्कटॉप पे क्लिक करेंगे और सेव कर दीजिए। देखिए हुआ कि नहीं। पिक्चर से हम क्या करेंगे, यहीं से हम उसको मंगा लें, या टेक्सटाइल लगाना है तो यहाँ लगा दीजिए। ठीक है, इसी प्रकार हमारी रिज्यूम भी, हमको आशा है कि आप लोग रिज्यूम भी बना लेंगे। ठीक है, अगर नहीं आएगा बनाने तो आप लोग कमेंट करिएगा। ठीक, धन्यवाद। अब मिलते हैं अगली क्लास में।